हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सबके सब बहुत बढ़िया होंगे, एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे, है ना? कि ये बहुत ज़रूरी है कि अभी आपका जो काम है वो आप बहुत मन लगा के करें, क्योंकि आपके पास कुछ ही समय बाकी है और इस समय में हम सब साथ मिलके बहुत अच्छे से मेहनत करेंगे यार, और JEE में बेस्ट से बेस्ट अपन सिलेक्शन निकालेंगे, ठीक है? तो बस अभी कुछ महीने बचे हैं, उन कुछ महीनों के अंदर हम हर एक चैप्टर को बहुत अच्छे से निपटाएंगे। ये टेंशन नहीं लेनी है कि सर मेरा सिलेक्शन होगा कि मेरा नहीं होगा। आजकल मेरे पास कई बार बच्चों के मैसेज आते हैं कि सर मेरा ये बैकलॉग है, मेरे को ये बैकलॉग रह गया, क्या मेरा सिलेक्शन हो पाएगा क्या? मुझे पता है ये क्वेश्चन बहुत जेन्युइन है, ये ऐसा सवाल है जो मुझे खुद को आया था जब मैं JEE की तैयारी कर रहा था। वो भी मेरे को, आपको तो चलो अभी आ रहा है, मेरे को तो लास्ट को, लास्ट के एक महीने में मेरे, मैंने अपने सर से पूछा था, मैंने कहा सर मेरा सिलेक्शन हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ठीक है। मेरे को तो उस टाइम पे किसी ने नहीं बताया, पर मैं आपको बता रहा हूँ कि ये पूछना नहीं होता है, है ना, ना ये अपने आप से ना किसी और से, क्योंकि ये हमें नहीं पता ना, ठीक है। हमें तो ये मान के चलना है कि हमारा सिलेक्शन होगा, हमें ये मान के चलना है कि हमारा बेस्ट होगा, तो इस पे डाउट नहीं करना है कि मेरा ये बैकलॉग रह गया वो रह गया तो क्या मेरा अब सिलेक्शन हो पाएगा क्या, ये चैप्टर मैंने मिस कर दिया तो क्या अब मेरा सिलेक्शन हो पाएगा क्या। यहाँ पे क्या करते हैं ना कि हम कहीं ना कहीं सबकॉन्शियसली अपन एक नेगेटिविटी डेवलप कर लेते हैं कि शायद मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाएगा क्योंकि मैंने ये नहीं किया, शायद ये नहीं हो पाएगा क्योंकि ये नहीं किया। तो वो हमें नहीं सोचना है, हमें अपना बेस्ट देना है, ठीक है। अपन जो काम कर रहे हैं, ये जो एग्जामिनेशन है ना, JEE एग्जामिनेशन, ये आपका सिर्फ सिलेक्शन नहीं करवाएगा, इसके साथ आपके अंदर कई सारी क्वालिटीज डेवलप करके जाएगा ये एग्जाम। सिर्फ सिलेक्शन हमारा अल्टीमेट पर्पस नहीं है। सिलेक्शन तो चलो एक रैंक आ जाएगी तुम्हारी, वो रैंक कितने टाइम तुम्हारे साथ रहेगी? क्या सारी जिंदगी उसी रैंक के भरोसे गुजारने वाले हो? ऐसा तो नहीं होगा ना। आगे जाके एज ए पर्सन आप कैसे हो, एज ए पर्सन आप कैसे डेवलप कर रहे हो, आपका एटीट्यूड कैसा है आगे जाके जीवन में, जीवन के प्रति, वही तो आपका फ्यूचर डिसाइड करेगा। रैंक तो चलो आपको एक टैग मिल गया कि हाँ चलो आपकी ये रैंक है, आपकी ये अच्छी बन गई, बट आपका जो प्रॉपर एटीट्यूड है कि आपने जो काम पकड़ा है उस काम को आप शिद्दत के साथ कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ये एटीट्यूड आपका अभी डेवलप हो रहा है। जब आप JEE की प्रिपरेशन कर रहे हो इन एग्जामिनेशन में, इन कुछ महीनों में आपका ये एटीट्यूड डेवलप हो रहा है कि जब समय पास है, जब एग्जाम आने वाला है, तब क्या आपका एटीट्यूड कैसा है? क्या खुद को ही डाउट करने वाला एटीट्यूड है आपका कि मैं अपने आप को डाउट कर रहा हूं कि मेरा हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा? या फिर आपका एटीट्यूड ऐसा है कि नहीं मैं अपना बेस्ट दे रहा हूं, मेरा हो जाएगा, जो होगा अच्छा होगा। तो ये एक एटीट्यूड आप डेवलप कर रहे हो और एक राइट एटीट्यूड अगर आपने डेवलप कर लिया तो रैंक तो चलो मिल ही जाएगी तुम्हें। साथ के साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज जो लाइफ टाइम तुम्हारे साथ में रहने वाली है, that is the right attitude, the right way to approach things. कोई भी आप काम जीवन में स्टार्ट करो और कोई भी आप काम करो, उसको आप एक अच्छे तरीके से, एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ में, है ना, मेहनत के साथ में, ईमानदारी के साथ में आप निभा रहे हो तो आप अच्छा ही करोगे जीवन में, हमेशा अच्छा करोगे, ठीक है। तो इसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं फिर आज का session on application of derivatives.
Derivatives की एक बहुत अच्छी एप्लीकेशन आती है Maxima Minima के क्वेश्चन में, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, तो वो हम सीखेंगे बेसिक से हम चीजें आगे सीखते हुए। फिर हम कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आज की क्लास के अंत तक करने वाले हैं। तो चलिए बच्चा लोग, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं फिर आज की class, Maxima and Minima. Okay, this chapter is all about local maxima, है ना। चार हम टर्म देखने वाले हैं, local maxima, local minima, global maxima, global minima. ठीक है, तो अपन देखते हैं कि भाई ये टर्म्स क्या-क्या होती है। Okay, so local maxima, y is equal to fx is said to be, है ना, is said to have, एक फंक्शन की said to have local maxima at x is equal to a if value of function at x is equal to a is greater than or equal to the values of the function in some neighborhood of x is equal to a. Local maxima है ना, लोकल गुंडा मतलब अपने एरिया का, कि भैया वो अपने आजू बाजू के जो नेबर्स हैं उससे वैल्यू ज्यादा होनी चाहिए। बस सिंपल सी बात यह है कि x is equal to a पे मैं बोलूंगा कि लोकल Maxima है अगर the value of the function at x is equal to a is greater than their neighbours, a के आजू बाजू के जो पॉइंट्स है उससे ज्यादा वैल्यू है, तो उसको अपन लोकल Maxima का नाम देंगे। इसी तरीके से जो लोकल Minima रहती है, ठीक है, लोकल Minima के लिए भी यही है कि भाई जो नेबरहुड है उसके आजू बाजू ज्यादा हो। इन ग्राफ्स पे अपन आएंगे थोड़ी देर में, पहले एक बार डेफिनेशन में फटाफट कवर करवा देता हूं कि y is equal to fx is said to have local minima at x is equal to a if value of the function at x is equal to a is less than or equal to the values of the function in some neighborhood of x is equal to a, है ना। तो local maxima and local minima together are referred as local extreme values और लोकल एक्सट्रीमम। इसी को ही अपन लोकल एक्सट्रीम वैल्यू या फिर लोकल एक्सट्रीमम बोलते हैं। अब function y is equal to fx has global maxima. Global का मतलब क्या हुआ? इंटरनेशनल गुंडा, ठीक है, ग्लोबल है भाई, ग्लोबल Maxima है ये, मतलब कि पूरे इंटरवल में अब function y is equal to fx has a global maxima at x is equal to a if f of a is greater than और equal to f of x in the domain of f of x. की पूरी डोमेन में जो सबसे हाईएस्ट वैल्यू है उसको अपन क्या बोलेंगे? उसको अपन ग्लोबल Maxima बोलेंगे। जैसे कि जैसे एक फंक्शन बनाया मैंने, ठीक है, है ना, ठीक है, ये फंक्शन बनाया, तो बच्चा लोग यहाँ पे Maxima Minima बहुत अलग-अलग टाइप की दिखाई दे रही है। जैसे ये Maxima है, ये एक पीक है, ये एक पीक है, ये एक Maxima है, ठीक है, इसको अपन लोकल Maxima बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि अभी इसका बाप बैठा है, है ना, अभी और हाइट के लोग बैठे हैं, अभी और भी इससे ऊपर वैल्यूज है। Maxima मतलब समझो कि ऊपर वाली values, maximum value, that is maxima basically, ठीक है। अभी ये है ग्लोबल Maxima, है ना, इन सब में जो सबसे ऊपर है वो क्या है, ये वाला पॉइंट, इसे अपन बोलेंगे ग्लोबल Maxima, ठीक है, ये भी एक Maxima है, देखो ये छोटू Maxima, ये भी एक Maxima है बच्चा लोग, है ना, ये भी एक Maxima है, है ना। तो ग्लोबल Maxima लोकल Maxima के बारे में समझ में आ रहा है। लोकल Maxima बहुत सारी हो सकती है, ग्लोबल Maxima अकेली होगी, ठीक है, एक ही ग्लोबल Maxima, सबसे बड़ी वैल्यूज। अगर मैं लोकल Minima के बारे में बात करूं तो यहां पे देखो ये भी एक लोकल Minima है, ये भी एक लोकल Minima है, ये जो है ये ग्लोबल Minima है क्योंकि ये सबसे छोटी वैल्यू है। ये क्या है, ग्लोबल Minima है। This is global minima point guys, ठीक है, क्लियर इतनी बात है, है ना। तो इसी तरीके से बोल सकते हैं function y is equal to f x has a global minima, मतलब जो सबसे छोटी वैल्यू है, सबसे कम वैल्यू है, ठीक है। क्रिटिकल पॉइंट्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म आती है, क्रिटिकल पॉइंट्स बहुत ज्यादा यूज आएगी सवालों के अंदर भी, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टर्म है, समझना इन टर्म को, ठीक है। क्रिटिकल पॉइंट्स किसे बोलते हैं? It is collection of points where either f dash x is zero और f dash x fails to exist. ऐसे पॉइंट्स जहां पे एफ डैश एक्स या तो जीरो आ रहा है या फिर एफ डैश एक्स वहां पे एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है, तो उन पॉइंट्स को अपन, है ना, उन पॉइंट्स को अपन क्रिटिकल पॉइंट्स बोलते हैं, ठीक है। जहां पे या तो एफ डैश एक्स एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा हो या फिर एफ डैश एक्स जहां पे जीरो आ रहा हो, जैसे कि बच्चा लोग, है ना, ठीक है, जैसे ये हो गया। इसके अंदर देखा जाए तो ये वाला पॉइंट क्रिटिकल पॉइंट हो गया क्योंकि यहाँ पे एफ डैश एक्स जीरो है, एफ डैश एक्स क्या आ रहा है यहाँ पे जीरो आ रहा है। स्लोप क्योंकि यहाँ पे निकालोगे, इधर अगर आप टेंजेंट ड्रॉप करोगे तो slope of tangent is zero, तो f dash x is zero, ठीक है। यहाँ पे भी देखा जाए तो एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो आ रही है, ये भी एक क्रिटिकल पॉइंट है, ये वाला पॉइंट भी क्रिटिकल पॉइंट, ये भी क्रिटिकल पॉइंट। यहाँ पे एफ डैश एक्स एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है क्योंकि शार्प कॉर्नर है यहाँ पे, तो इनको भी क्रिटिकल पॉइंट में गिना जाएगा, ये भी क्रिटिकल पॉइंट है बच्चा लोग, ठीक है, ये भी क्रिटिकल पॉइंट है। तो जहां पे एफ डैश एक्स या तो एग्जिस्ट या तो एग्जिस्ट ही ना कर रहा हो, शार्प कॉर्नर आ गया, वो भी क्रिटिकल पॉइंट काउंट किया जाता है, या फिर एफ डैश एक्स जहां पे जीरो हो जाए उनको क्रिटिकल पॉइंट काउंट किया जाता है। क्यों इंपॉर्टेंट है क्रिटिकल पॉइंट? इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि क्रिटिकल पॉइंट कंटेंडर्स है for maxima and minima. Critical point पे अपने को Maxima या Minima मिल सकते हैं। जैसे देख सकते हैं ये क्रिटिकल पॉइंट है, यहाँ पे अपने को एक Maxima देखने को मिल रही है, ठीक है। तो क्रिटिकल पॉइंट्स ऐसे पॉइंट्स होते हैं जहां पे अपने को एक्सट्रीम वैल्यूज मिलती है, ठीक है, along with end points as well. End points कभी भी क्रिटिकल पॉइंट्स में काउंट नहीं होते, पर कई बार हमें एंड पॉइंट्स पे भी मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यूज मिल जाती है, है ना। जैसे अगर मैं सपोज इस ग्राफ को थोड़ा और ऐसा बना दूं, ठीक है, इधर ये खत्म हुआ ग्राफ, अब है तो ये एंड पॉइंट, क्रिटिकल पॉइंट नहीं बोलेंगे इसको। क्रिटिकल पॉइंट कभी भी एंड पॉइंट्स को क्रिटिकल पॉइंट्स में काउंट किया नहीं जाता है। तो अगर हमें मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो कहां कहां मिल सकती है, कंटेंडर्स कौन कौन से हैं, पार्टिसिपेंट्स कौन कौन से हैं, या तो क्रिटिकल पॉइंट्स हो सकते हैं या फिर एंड पॉइंट्स हो सकते हैं। वहां पे हमें मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू उस फंक्शन की मिल सकती है बच्चा लोग, ठीक है। So it is to be noted that critical points are the interior points of an interval. Critical point हमेशा इंटीरियर पॉइंट्स रहेंगे एक इंटरवल के, ठीक है। It is not the end points, है ना। Critical points are contenders for giving maxima and minima, है ना। Critical points are contenders for giving maxima and minima along with, along with end points, ठीक है। एंड पॉइंट्स पे भी हमें Maxima एंड Minima मिल जाती है, बहुत बार मिलती है, ठीक है। तो critical points along with end points are the contenders for giving us maxima और minima. Let's move ahead, let's do some examples on critical points, ठीक है। Find critical point of this, तो y यहां पे ये रहा, dy by dx निकाल देते हैं। For x belonging to 1 to 4 हमें क्रिटिकल पॉइंट्स बताना है, तो dy by dx हो गया बच्चा लोग, x cube का डिफरेंशिएशन 3x square, तो ये बन रहा है 3x square by 3 minus 5 times x square का differentiation 2x, 2x by 2 है ना, डिफरेंशिएट कर दिया, dy by dx निकाल रहे हैं अपन, 6x का डिफरेंशिएशन 6 आ जाएगा, तो ये हमारे पास dy by dx की वैल्यू आ रही है, 3 से 3 कैंसिल आउट हो गया, 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया, मतलब ये बन रहा है x square minus five x plus six, ये अपने पास dy by dx की वैल्यू आ रही है, ठीक है। अब dy by dx exist तो हर जगह कर ही रहा है, इसके लिए ऐसा कोई पॉइंट नहीं है जहां पे एग्जिस्ट ना कर रहा हो, है ना, हर जगह कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी x की वैल्यू के लिए। जीरो जरूर हो रहा है, कौन कौन से पॉइंट्स पे जीरो हो रहा है, इसके दो फैक्टर्स प्राप्त मिल, है ना, दो फैक्टर्स मिल रहे हैं, कौन कौन से, x minus two and x minus three. तो dy by dx is zero, dy by dx is zero at x is equal to 2 and at x is equal to 3। तो ये क्या दोनों क्रिटिकल पॉइंट्स हो गए? हाँ जी हो गए, क्योंकि ये दोनों देखो इंटीरियर पॉइंट्स भी है, एंड पॉइंट्स तो नहीं है। एंड पॉइंट्स होते तो अपन इसको क्रिटिकल पॉइंट में नहीं काउंट करते हैं, एंड पॉइंट्स को अपन क्रिटिकल पॉइंट्स नहीं बोलते हैं बच्चा लोग। क्रिटिकल पॉइंट्स वो पॉइंट्स होते हैं जहां पे dy by dx zero हो जाए या फिर dy by dx जहां पे एग्जिस्ट ही ना कर रहा हो। तो यहां पे देखो dy by dx कहां जीरो हो रहा है, x बराबर 2 एंड x बराबर 3, तो x बराबर 2 एंड x बराबर 3 आर दी क्रिटिकल पॉइंट्स, यही क्रिटिकल पॉइंट्स होंगे। ओके, अगले एग्जांपल की तरफ बढ़े, सेम है बट इस बार x belonging to 2 to 4 कर दिया है, ठीक है। फिर से आपने dy by dx निकाला, dy by dx पिछले क्वेश्चन की तरह फिर से अपने पास आ गया x minus two into x minus three, same है एक्सप्रेशन, सेम चीज है, बट इस बार इस क्वेश्चन में इतना सा फर्क है कि अगर इस इंटरवल में क्रिटिकल पॉइंट्स पूछे गए हैं तो x बराबर 2 पे dy by dx zero तो हो रहा है बट उसको क्रिटिकल पॉइंट्स नहीं बोलेंगे क्योंकि एंड पॉइंट है, है ना। तो x बराबर 3 Is the only critical point, ठीक है। X बराबर थ्री ही अकेला क्रिटिकल पॉइंट है यहाँ पे। थ्री क्योंकि इस इंटरवल के बीच का पॉइंट है, इस इंटरवल के अंदर का पॉइंट है, एंड पॉइंट्स नहीं है, ठीक है। क्यों x बराबर टू को काउंट नहीं किया गया, है ना, because end points, end points are not counted in critical points. Critical points में एंड पॉइंट्स को अपन काउंट नहीं करेंगे बच्चा लोग, है ना। End points are not counted in critical points. Critical points में अपन बीच के पॉइंट्स, है ना, निकाल सकते हैं। तो dy by D x जहां पे जीरो हो रहा है, दो जगह पे जीरो हो रहा है, x बराबर टू पे भी, x बराबर थ्री पे भी, बट x बराबर टू को हमने क्रिटिकल पॉइंट में काउंट नहीं किया गया है क्योंकि इस इंटरवल में अपने से पूछा गया है और इस इंटरवल में two is one of the end points, ठीक है, दैट्स वाई। ओके बच्चा लोग, let's move forward to the next question. Y is equal to x minus two की power two by three into two x plus one. यहाँ पे हमें क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने हैं, तो dy by D x बताएगा कि भाई क्रिटिकल पॉइंट्स क्या होने वाले हैं। तो dy by d x calculate किया जाए, पहले x minus two की पावर टू बाई थ्री का डिफरेंशिएशन करेंगे तो टू बाई थ्री आएगा कूद के मल्टीप्लीकेशन में, और पावर में से एक सब्ट्रैक्ट होगा। अब x minus two की पावर कितनी रह जाएगी, टू बाई थ्री में से वन सब्ट्रैक्ट करोगे तो माइनस वन बाई थ्री बचेगा, राइट। और टू एक्स प्लस वन को एज इट इज रखा गया। तो पहले हमने इसका डिफरेंशिएशन किया, इसको एज इट इज रखा, प्लस अब इसको एज इट इज रखो x minus two की पावर टू बाई थ्री को, एंड टू एक्स प्लस वन का डिफरेंशिएशन कर दो। Differentiation of two x plus one is two only, है ना, कि टू एक्स का डिफरेंशिएशन टू हो जाएगा। अब यहाँ पे एलसीएम ले लिया जाए तो ये टू बाई थ्री टाइम्स ये x माइनस टू की power one by three basically denominator में बैठा है, है ना, x माइनस टू की power minus one by three, basically x minus two की power one by three is in the denominator, multiplied by numerator में यहाँ पे टू एक्स प्लस वन प्लस ये बन रहा है टू टाइम्स एक्स माइनस टू की पावर कितनी, टू बाई थ्री। यहाँ पे एलसीएम लिया गया बच्चा लोग, ठीक है, x माइनस टू की power one by three into x minus two की पावर टू बाई थ्री, यहाँ पे x माइनस टू बन जाएगा ओवरऑल, डिनोमिनेटर में बन रहा है थ्री टाइम्स, है ना। मैं चेक करना चाह रहा हूं कि भाई dy by D x कहाँ जीरो हो रहा है या फिर कहाँ एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, वही क्रिटिकल पॉइंट्स हो गए। तो dy by D x देखो क्या बन रहा है, इधर ये मल्टीप्लाई किया तो ये बन रहा है two times two x plus one plus three times, है ना, थ्री इंटू टू, है ना, सिक्स टाइम्स हो जाएगा ये तो, plus six times three two ज़ा six, six times x minus two बन जाएगा ये, है ना, x माइनस टू की power one by three into x minus two की power two by three, x minus two बन गया इधर। अब ये बन रहा है न्यूमरेटर में सिक्स एक्स plus four x मतलब टेन एक्स बन रहा है न्यूमरेटर में, right. Six into x plus four into x that is ten x in the numerator, और plus two minus twelve, plus two minus twelve मतलब minus ten, divided by three times x minus two की पावर वन बाई थ्री। ये हमारे पास dy by D x की वैल्यू आ गई, देखो, ठीक है, clear. dy by d x is equal to this. अब देखो dy by D x कहां जीरो हो रहा है, जब x की वैल्यू वन रख दोगे न्यूमरेटर जीरो हो जाएगा, dy by d x is zero, है ना, at x is equal to one, dy by d x is zero at x is equal to one. तो x is equal to one, one of the critical points है। और क्या हो सकता है क्रिटिकल पॉइंट जहां पे dy by dx exist ही ना कर रहा हो, फेल्स टू एग्जिस्ट। कहां एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, x बराबर टू पे dy by dx exist नहीं कर रहा है, क्योंकि x is equal to two पे डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है, ठीक है। तो dy by dx does not exist, does not exist at x is equal to two. तो हमारे पास जो क्रिटिकल पॉइंट्स आ गए, इसका फाइनल जवाब होगा कि क्रिटिकल पॉइंट्स, पॉइंट्स आर, कौन कौन से क्रिटिकल पॉइंट है, x बराबर वन एंड x बराबर टू। ये अपने पास क्रिटिकल पॉइंट्स आ गए, x is equal to one and x is equal to two. X is equal to one पे dy by dx zero हो रहा है, x is equal to पे टू पे dy by dx exist ही नहीं कर रहा है। Okay, now let's move ahead. चलिए क्विज का समय हो चुका है। हाँ जी, find critical points of y is equal to x cube minus twelve x square plus thirty six x plus seventeen for x belonging to one to ten. इसके बीच में क्रिटिकल पॉइंट्स क्या होने वाले हैं, तो आप बताना कमेंट सेक्शन में which of the following option is right. ठीक है, now let's move ahead. Find values of a for which this function possesses critical points given that fx is not identically zero. ठीक है, क्रिटिकल पॉइंट्स ये पजेस करे होने चाहिए इसके पास क्रिटिकल पॉइंट्स। ठीक है, तो अपने पास ए की क्या वैल्यू होगी, तो अगर इनके पास क्रिटिकल पॉइंट है मतलब एफ डैश एक्स कहीं जीरो हो रहा होगा या फिर एग्जिस्ट नहीं कर रहा होगा, जो भी होगा। तो पहले एफ डैश एक्स कैलकुलेट करना पड़ेगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे तो a square minus three a plus two times cos x by two का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा बच्चा लोग minus sine x by two, है ना, minus one by two times sine of x by two, ये cos x by two का डिफ्रेंशिएशन होगा। देखो cos का डिफ्रेंशिएशन माइनस साइन, अब x by two का भी डिफ्रेंशिएशन करोगे तो वो वन बाई टू बनेगा, है ना, चेन रूल। ठीक है, कि पहले बाहर वाले cos का डिफ्रेंशिएशन किया जो आ गया माइनस साइन, फिर x by two का डिफ्रेंशिएशन किया, x by two का differentiation one by two, okay, plus a minus one आ जाएगा, ये a minus one into x, x का डिफ्रेंशिएशन वन तो प्लस ए माइनस वन आ गया। ठीक है, a square minus three a plus two, इसके दो फैक्टर बनेंगे, a minus two into a minus one, जिसमें से आप ए माइनस वन वाला फैक्टर कॉमन लिया तो ये बन रहा है a minus two है ना, negative of a minus two by two into sine of x by two, ये बन रहा है प्लस वन, प्लस वन। ठीक है बच्चा लोग, इतनी बातें क्लियर है ना। ये बन रहा है negative of a minus two by two into sine of x by two plus one. जब हमने ए माइनस वन को इसमें से कॉमन ले लिया तो एफ डैश एक्स की वैल्यू ये आ रही है। अब एफ डैश एक्स जीरो होना चाहिए बेसिकली, अगर एग्जिस्ट कर रहा है क्रिटिकल पॉइंट, ठीक है, ये बोल रहा है कि f x has critical points, कि such that this f x has critical points. अगर एफ एक्स के क्रिटिकल पॉइंट्स हैं तो एफ डैश एक्स जीरो आ रहा होगा कहीं पे, है ना, और वो जीरो आ रहा होगा भाई कहीं पे, पूरा जीरो नहीं है, मतलब ए वन के इक्वल तो नहीं है, ए वन के इक्वल हो गया तो एफ डैश एक्स हमेशा ही जीरो है, हमेशा ही जीरो है, तो हमेशा ही जीरो हो गया मतलब तो भाई ये एफ एक्स ही जीरो है हमेशा, जो स्पेसिफिकली इसने बोल ही रखा है कि भाई हमेशा जीरो नहीं है बट कहीं एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है, तो अगर एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है तो ये चीज जीरो हो रही होगी बच्चा लोग, ठीक है। तो उसको इक्वेट करेंगे अगर जीरो से, मतलब कि minus a minus two upon two times sine of x by two plus one equal to zero. जब आप इसको इक्वल टू जीरो करोगे, इस नेगेटिव वाली चीज को उस साइड लेके गए, तो ये बन जाएगा कि one is equal to a minus two by two into sine of x by two. Basically यहां से sine of x by two की मैं फाइनली वैल्यू रख देता हूं, ठीक है। Sine of x by two की वैल्यू किसके इक्वल आ गई? हाँ जी, one is equal to a minus two by two into sine of x by two, तो sine of x by two will be equal to two upon a minus two. ये हमारे पास sine of x by two की वैल्यू आ चुकी है। हमें एक ही रेंज निकालनी है, है ना। तो अगर एफ डैश एक्स जीरो आ रहा है, देखो एफ डैश एक्स कब जीरो होगा, जब ये चीज जीरो हो जाए। F dash x is equal to zero किया तो ये बन गया sine of x by two is equal to this. मतलब जो इसकी एक ही रेंज क्या होने वाली है, जो sine of x by two की रेंज है। अपने को पता है कि sine of x by two हमेशा माइनस वन से वन के बीच में रहता है, ठीक है। Sine x by two is between minus one to one. अगर sine x by two minus one से वन के बीच में है तो two upon a minus two, two upon a minus two वो भी माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए, है ना। Two upon a minus two should be between minus one to one, ये बात अपन बोल सकते हैं, है ना, कि two upon a minus two should be between minus one to one, तभी जाके अपना, है ना, अब एक ही रेंज आ जाएगी यहां से, एक ही रेंज हम लोग इजीली निकाल सकते हैं इधर से। क्रॉस मल्टीप्लाई मत करना, बट इनइक्वालिटी के साथ डील करना आपको अच्छे से आना चाहिए कि जब भी हम इस इनइक्वालिटी के साथ डील करेंगे, एक बार इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ नेक्स्ट पेज पे, ताकि आराम से अपन पूरी जगह यूज करते हुए, ठीक है। तो एफ डैश एक्स को इक्वेट किया जीरो से, तो sine of x by two की value two upon a minus two आई, वो sine of x by two की वैल्यू आई, वो माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए। तो इस इनइक्वालिटी को हमें सॉल्व करने का है। तो इसको कैसे सॉल्व करोगे, इस इनइक्वालिटी को दो पार्ट्स में तोड़ दो बच्चा लोग, ठीक है। एक पार्ट मैंने बनाया कि two upon a minus two is greater than और equal to minus one and and two upon a minus two is less than और इक्वल टू वन। इन दो पार्ट्स में मैंने इस इनइक्वालिटी को ब्रेक कर दिया, ठीक है। इन दो पार्ट्स में अपन ने इस इनइक्वालिटी को ब्रेक कर दिया है। इसको, इस पार्ट को सॉल्व करोगे, इस वाले पार्ट को सॉल्व करोगे, दोनों का क्या करोगे, इंटरसेक्शन ले लोगे फाइनली, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए भी ध्यान रखना कि ऐसा मत कर देना डायरेक्टली क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, इनइक्वालिटी में नहीं कर सकते हैं, है ना, क्योंकि ये नेगेटिव भी तो हो सकती है चीज, तो we don't cross multiply in inequality, है ना। इससे अच्छा आप ये करोगे कि माइनस वन को आप इस साइड बुलाओगे तो ये प्लस वन बन जाएगा, ठीक है। तो ये बनेगा देखो, अ, जीरो, है ना, और ये two upon a minus two plus one यहाँ पे बन गया। एलसीएम लेंगे तो ये न्यूमरेटर में बन रहा है बच्चा लोग कितना, a minus two and two add होके ए बन जाएगा, a upon a minus two greater than और इक्वल टू जीरो। अब इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करोगे यूजिंग वेवी कर्व मेथड। तो वेवी कर्व मेथड बताता है कि आप पहले क्रिटिकल पॉइंट्स मार्क करो, ठीक है। क्रिटिकल पॉइंट्स कौन कौन से हो गए, न्यूमरेटर यहाँ पे साइन बदलेगा जीरो पे, ठीक है, डिनोमिनेटर यहाँ पे साइन बदलेगा टू पे, है ना। न्यूमरेटर के लिए क्रिटिकल पॉइंट जीरो, डिनोमिनेटर के लिए क्रिटिकल पॉइंट टू। तो अपने को ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो पॉजिटिव वाला पोर्शन चाहिए, तो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव ये मिल रहा है। तो हमें जो आंसर मिलेगा इस वाले का, तो वो आंसर मिल रहा है माइनस इंफिनिटी से zero open bracket union close bracket two to infinity, ठीक है। वेवी कर्व मेथड से इसको सॉल्व किया तो माइनस इंफिनिटी से जीरो यूनियन टू से इंफिनिटी अपने को मिल रहा है। अब इसको भी सॉल्व करना है, फिर दोनों का इंटरसेक्शन लेना है, ठीक है। तो इसको सॉल्व किया, फिर से हम वन को इस साइड बुला लिए, तो ये बन जाएगा two upon a minus two minus one less than और इक्वल टू जीरो, ठीक, क्लियर। एलसीएम लिया तो ये बन जाएगा two minus a plus two upon a minus two is less than और इक्वल टू जीरो, ठीक है। मतलब four minus a upon a minus two, ठीक है, या फिर ऐसा बोल सकते हैं a minus four upon a minus two is greater than और इक्वल टू जीरो, ऐसी इनइक्वालिटी बना दी, ठीक है। न्यूमरेटर में फोर माइनस ए बन रहा था, उसको ए माइनस फोर बनाया तो इनइक्वालिटी का साइन बदल दिया मैंने यहाँ पे, वो भी जाता है ना, ठीक है। नेगेटिव से मल्टीप्लाई करोगे तो इनइक्वालिटी का साइन बदल दिया, तो a minus four into a minus two क्या ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। तो चलिए इसको भी रिप्रेजेंट कर देते हैं। इसको अगर नंबर लाइन बना के हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे तो क्रिटिकल पॉइंट अपने को टू एंड फोर मिल रहा है, टू एंड फोर, ठीक है, ये क्रिटिकल पॉइंट मिल रहा है। या तो हमें फोर के राइट की वैल्यूज चाहिए फोर या फोर के राइट की वैल्यू, या फिर हमें टू के लेफ्ट की वैल्यू चाहिए, ठीक है, टू के लेफ्ट की वैल्यू माँगता है अपने को। हाँ जी, क्लियर इतनी बात है। A minus four upon A minus two greater than और इक्वल टू जीरो कब होगा, या तो फोर के राइट की वैल्यू या टू के लेफ्ट की वैल्यू लोगे तो अगेन वेवी कर्व मेथड के हिसाब से। अब इन दोनों का इंटरसेक्शन लेंगे, इनका जो कॉमन पॉइंट्स आ रहे हैं वो कॉमन पॉइंट्स आ रहे हैं देखो माइनस इन्फिनिटी से जीरो तक, ठीक है, और फोर से लेके इन्फिनिटी तक, फोर से लेके इन्फिनिटी तक, है ना। तो फाइनली आंसर हो गया A belongs to, A belongs to minus infinity to zero open bracket union, और यहाँ पे ये फोर से infinity union close bracket four to infinity, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक, क्लियर है बच्चा लोग? हाँ जी, लेट्स मूव अहेड। तो this is the quiz timing. Find a so that fx is equal to sin x minus 2 times a minus 1 into x possesses critical point. अगर जैसा पिछला क्वेश्चन था उसी टाइप का सवाल है, बट विद लेस कैलकुलेशन। तो f डैश x कैलकुलेट करोगे, sin x का डिफरेंशिएशन यहाँ पे cos x बन गया, minus two times a minus one into x, इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो a minus वन बन गया। अगर इसके क्रिटिकल पॉइंट्स है मतलब f डैश x कहीं पे जीरो आ रहा होगा, कहीं ना कहीं ये जीरो आ रहा होगा, मतलब cos x की वैल्यू कहीं ना कहीं two times a minus one के इक्वल आ रही होगी। अब देखो भाई cos x माइनस वन से वन के बीच में होता है, cos x माइनस वन से वन के बीच में होता है, तो ये भी two times a minus one, ये भी माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए। तो इसके ऊपर ये कंडीशन लगा दी हमने कि two times a minus one is between minus one to plus one. Two से डिवाइड किया बच्चा लोग तो a minus one is less than और equal to one by two, greater than और equal to minus one by two, one add कर दिया तो a is less than और equal to three by two, greater than और इक्वल टू वन बाई टू। ये अपना आंसर हो गया इस सवाल का। ठीक है, simple, greater than और equal to one by two, less than और equal to three by two. This will be our answer for this question. Let's move ahead. Now let's talk about maxima and minima. In the beginning, we realized maxima and minima occur at critical points and end points of interval. जो बात मैं आपसे बार-बार कह रहा था कि भाई Maxima Minima क्रिटिकल पॉइंट्स पे भी अकर कर सकते हैं या फिर एंड पॉइंट्स ऑफ इंटरवल पे भी अकर कर सकते हैं, है ना। Of course not all the critical points give maxima and minima. Her critical point maxima minima दे दे ऐसा जरूरी नहीं है। हाँ जी सर, ऐसा क्रिटिकल पॉइंट्स कंटेंडर्स तो होते हैं Maxima Minima देने के लिए, बट हर क्रिटिकल पॉइंट Maxima Minima आपको दे दे ऐसा जरूरी नहीं है। जैसे कि ये पॉइंट देखो बच्चा लोग, ये वाला पॉइंट देखोगे यहाँ पे एफ डैश एक्स जीरो आ रहा है, इधर आप देखोगे तो एफ डैश एक्स कैसा आ रहा है, जीरो आ रहा है। इस पॉइंट पर स्लोप देखोगे जीरो आ रही है, बट यहां पे ना ही Maxima है, ना ही ये पॉइंट Minima का पॉइंट है, ठीक है, ना ही ये पॉइंट Maxima का पॉइंट है, ना ही पॉइंट ये Minima का पॉइंट है। यहां पे देखो ये वाला पॉइंट, इधर भी एफ डैश एक्स जीरो आ रहा है और ये पॉइंट है Maxima का पॉइंट, ठीक है। तो देखो जहां एफ डैश एक्स साइन बदल रहा है ना, इधर देखो एफ डैश एक्स का साइन नहीं बदला, इससे पहले जो साइन था उसके बाद में भी वही साइन है। यहां पे एफ डैश एक्स का साइन बदल रहा है, इससे पहले देखोगे तो स्लोप पॉजिटिव है एफ डैश एक्स, यहां पे देखोगे तो स्लोप नेगेटिव हो गई। तो अगर स्लोप पॉजिटिव से नेगेटिव में जा रही है ना, स्लोप अगर पॉजिटिव से नेगेटिव में जा रही है या नेगेटिव से पॉजिटिव में जा रही है, बेसिकली अगर एफ डैश एक्स अपना साइन बदल रहा है तब वो वाला क्रिटिकल पॉइंट कंटेंडर रहेगा Maxima या Minima देने के लिए। अगर एफ डैश एक्स अपना साइन ही नहीं बदल रहा है तो उस पॉइंट पे Maxima Minima नहीं अकर करती है। थोड़ा और डिटेल में देखेंगे इन चीजों को, ठीक है। तो इसी के साथ हम शुरुआत करने जा रहे हैं फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट, जो मैंने बात बोली थी अभी भी कि for a continuous function if f dash x changes sign about a critical point then we have Maxima और Minima there. अगर एफ डैश एक्स का साइन बदल रहा है तो वहां पे Maxima या Minima हमें मिल सकती है। If f dash x does not change sign about a critical point then function does not have maxima और Minima there. अगर एफ डैश एक्स के साइन में कोई परिवर्तन ही नहीं आया है, अगर एफ डैश एक्स का साइन वही है, कोई परिवर्तन उसमें नहीं है, तो वहां पे Maxima या Minima नहीं मिलेगी। Maxima Minima कब मिलेगी? जब साइन बदल रहा है। किसका? एफ डैश एक्स का, है ना। एफ डैश एक्स का साइन पॉजिटिव से नेगेटिव हो रहा है या नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है, ठीक है। जैसे अगर ऐसा हुआ, देखो ये वाला पॉइंट आप समझ रहे हो, this is the point of Maxima, ये Maxima का पॉइंट है। यहां पे एफ डैश एक्स का साइन जीरो हो रहा है बच्चा लोग, ये क्रिटिकल पॉइंट है भी। यहां पे एफ डैश एक्स का साइन कैसा हो रहा है? जीरो हो रहा है, this is the critical point. अब एफ डैश एक्स के साइन में परिवर्तन क्या आया? यहां पे परिवर्तन ये आया है कि इस पॉइंट से पहले तक तो स्लोप पॉजिटिव थी, क्योंकि टेंजेंट जो ड्रॉप करोगे टेंजेंट एक्यूट एंगल बना रही है positive direction of x axis के साथ, है ना। Positive direction of x axis के साथ में टेंजेंट जब तक एक्यूट एंगल बना रही हो मतलब स्लोप पॉजिटिव है। इसके बाद वाले पॉइंट देखोगे तो टेंजेंट्स ऑब्ट्यूस एंगल बना रही है, है ना। यहां पे अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो यहां पे एफ डैश एक्स जो है वो नेगेटिव है, है ना, क्योंकि टेंजेंट क्या है, ऑब्ट्यूस एंगल बना रही है। F dash x is basically the slope of the tangent, tangent की स्लोप ही तो एफ डैश एक्स कहलाती है, ठीक है। तो यहां पे एफ डैश एक्स नेगेटिव है। तो इधर देखो एफ डैश एक्स पॉजिटिव था, f dash x greater than zero. तो अगर एफ डैश एक्स का साइन में परिवर्तन ये आ रहा है कि वो पॉजिटिव से नेगेटिव हो रहा है, अगर एफ डैश एक्स का साइन पॉजिटिव से नेगेटिव हो रहा है तो हमें क्या प्राप्त होगा? Maxima प्राप्त होगा, ठीक है। अगर एफ डैश एक्स का साइन पॉजिटिव से नेगेटिव हो रहा है तो हमें Maxima प्राप्त होगा, और अगर नेगेटिव से पॉजिटिव होगा जैसे कि इस केस में।
ठीक है, जैसे ये ग्राफ बनाया मैंने, यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि एक Minima मिल रहा है यहाँ पे ना, Minima, ठीक है। इधर एफ डैश एक्स के साइन में परिवर्तन क्या आया है कि इससे जस्ट पहले तक तो स्लोप नेगेटिव थी, बाद में इसकी स्लोप पॉजिटिव हो गई। तो अगर एफ डैश एक्स का साइन नेगेटिव से पॉजिटिव में है ना, नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है एफ डैश एक्स का साइन, तो वहां पे Minima मिलने वाला है, ठीक है। और अगर एफ डैश एक्स के साइन में कोई परिवर्तन ही नहीं है तो वहां कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। एफ डैश एक्स के साइन में कोई परिवर्तन ही नहीं है तो वहां पे ना ही Maxima मिलेगा ना ही Minima मिलेगा। तो find the points of maxima and minima for this curve. तो एफ एक्स हमारे सामने कुछ गिवन है, एफ डैश एक्स यहाँ पे कैलकुलेट किया जाए बच्चा लोग, तो एफ डैश एक्स की वैल्यू आएगी माइनस एक्स क्यूब का differentiation minus three x square plus twelve बन जाएगा, ठीक है। यहां से माइनस थ्री कॉमन लिया तो ये एक्स स्क्वायर माइनस फोर, ये अपने पास एफ डैश एक्स मिल रहा है, ठीक है। एफ डैश एक्स का अब साइन के बारे में देखोगे, ठीक है, तो f dash x is equal to minus three times x minus two into x plus two, ठीक है। तो एफ डैश एक्स का साइन किस तरीके से है आप देखना जरा कि माइनस टू एंड टू पे तो एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है, कौन कौन से पॉइंट पे देखो, माइनस टू पे एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है, प्लस टू पे भी एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है। अगर मैं एक्सट्रीम राइट की बात कर रहा हूं, टू के राइट में, तो साइन कैसा मिलेगा? अगर x की वैल्यू टू से बड़ी रखोगे, है ना, जैसे थ्री रख दो, फोर रख दो, तो आपको दिख रहा है कि एक नेगेटिव साइन मिलता हुआ दिख रहा है। हाँ जी, एक नेगेटिव साइन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? टू के राइट में, टू के राइट में देखोगे एक नेगेटिव साइन मिल रहा है, यहां पे फिर पॉजिटिव साइन मिलेगा, यहां पे फिर नेगेटिव साइन मिलेगा, ठीक है। वेवी कर्व मेथड है ना, कि एफ डैश एक्स का साइन कैसा है, product of these two factors, और how is the product of these two factors. तो देख सकते हैं टू के राइट में अगर कोई भी नंबर लोगे, जैसे यहाँ पे थ्री ले लिया तो three minus two one, three plus two five, तो one into five into minus three, तो मतलब एक नेगेटिव साइन मिल रहा है ना टू के राइट में। तो नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव इस तरीके से अपने सामने साइन स्कीम चल रही है, ठीक है। तो जब हमें एफ डैश एक्स के साइन के बारे में आइडिया लग जाता है ना, उसके बाद में ग्राफ ड्रॉ करना बहुत ईजी है। कि मैं ग्राफ देखो कैसे ड्रॉ कर रहा हूं कि माइनस टू से पहले तक तो नेगेटिव आ रहा है एफ डैश एक्स, अगर एफ डैश एक्स नेगेटिव आ रहा है तो मतलब फंक्शन डिक्रीज हो रहा होगा, राइट। अगर एफ डैश एक्स नेगेटिव आ रहा है तो फंक्शन डिक्रीज हो रहा होगा, मान रहे हो ये बात? कब तक डिक्रीज हो रहा है? एक्स बराबर माइनस टू पे। उसके बाद में फंक्शन ने इंक्रीज होना चालू किया, देखो एक्स बराबर माइनस टू तक, x is equal to minus two तक फंक्शन डिक्रीज हो रहा था, डिक्रीज हो रहा था, उसके बाद में फंक्शन ने इंक्रीज होना चालू किया क्योंकि एफ डैश एक्स का साइन वहां पे पॉजिटिव आ गया। फिर x बराबर टू तक इंक्रीज किया, उसके बाद वापस डिक्रीज होना चालू हुआ, है ना, x बराबर टू तक एक पॉइंट तक इंक्रीज किया, फिर वापस डिक्रीज होना चालू कर दिया। टू के राइट में वापस से ये फंक्शन डिक्रीजिंग है, तो ये वाला पॉइंट हो गया x बराबर टू।
तो इस तरीके से अपन एक ग्राफ भी ड्रॉ कर सकते हैं कि माइनस टू से पहले तक डिक्रीजिंग, माइनस टू से टू में इंक्रीजिंग, टू के राइट में वापस डिक्रीजिंग एक ग्राफ मिल रहा है। ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, ये Minima का पॉइंट हो गया। और यही बात मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाई भी थी कि जहां पे अगर साइन नेगेटिव से पॉजिटिव में चेंज हो रहा है, है ना, डिक्रीजिंग से अगर फंक्शन इंक्रीजिंग हो रहा हो तो वो पॉइंट ऑफ Minima कहलाता है, है ना, Minima. अगर फंक्शन डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग में कन्वर्ट हो रहा हो तो उस पॉइंट को अपन क्या बोलेंगे, पॉइंट ऑफ Minima. अगर फंक्शन इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग चला गया, इंक्रीज हो रहा, इंक्रीज हो रहा, इंक्रीज हो रहा, फिर डिक्रीज होना चालू हो गया, तो ये इसकी जीवन का पीक हो गया ना यार, कि आप इंक्रीज, आप इंप्रूव करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, फिर आप है ना पढ़ना छोड़ दिया और इंप्रूव करना बंद कर दिया, तो समझ में आ रहा वो पॉइंट तो जीवन का पीक हो गया ना तुम्हारे लिए कि हाँ इंप्रूव कर रहे थे, इंक्रीजिंग फंक्शन था, फिर डिक्रीज होना चालू कर दिया, तो वो पीक हो गया, वो Maxima हो गया। तो वही बात है इसके लिए भी कि अगर एफ डैश एक्स का साइन पॉजिटिव से, यहाँ पे एफ डैश एक्स पॉजिटिव है, यहाँ पे एफ डैश एक्स नेगेटिव है, अगर पॉजिटिव से नेगेटिव में एफ डैश एक्स का साइन जा रहा है तो वो पॉइंट ऑफ Maxima. तो फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट जो है हमें Maxima Minima के बारे में बता देता है, ठीक है। चलिए, find the points of Maxima and Minima for this function. तो यहां पे एफ डैश एक्स कैलकुलेट किया गया बच्चा लोग, तो एफ डैश एक्स इधर बन रहा है एक्स की पावर फाइव का डिफरेंशिएशन फाइव इंटू एक्स की पावर फोर, एक्स की पावर फोर का डिफरेंशिएशन फोर मल्टीप्लीकेशन में आएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी एक्स क्यूब। यहाँ पे एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन करोगे तो थ्री एक्स स्क्वायर, मतलब ये बन जाएगा fifteen x square, minus ten का डिफरेंशिएशन तो जीरो बन गया। तो एफ डैश एक्स ऐसी कुछ एक्सप्रेशन बन रही है, इसमें से फाइव एक्स स्क्वायर कॉमन लेके गए तो ये बनेगा x square minus four x plus three बन जाएगा, ठीक है। ये अपने पास एफ डैश एक्स आ रहा है, ठीक है। तो एफ डैश एक्स कितना आ रहा है, five x square times x minus three into x minus one, ये अपने पास एफ डैश एक्स देखने को मिल रहा है, ठीक है। This is f dash x right now. Okay, are we clear? इतनी बात है। अब सुनो, एफ डैश एक्स के साइन में क्या क्या परिवर्तन आ रहा है, है ना। तो एक नंबर लाइन बनाई मैंने, नंबर लाइन पे अब मैं ये चीजें डिसाइड कर रहा हूं कि कहां पे साइन कितना। देखो एफ डैश एक्स जीरो कहां कहां पे हो रहा है, एक्स बराबर जीरो पे एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है, देखो एक्स बराबर जीरो पे, एक्स बराबर वन पे भी जीरो हो रहा है, एक्स बराबर थ्री पे भी एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है, है ना। एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है कहां कहां पे, एक्स बराबर zero, f dash x is equal to zero for X बराबर जीरो वन एंड थ्री। क्लियर इतनी बात है? अगर मैं थ्री से राइट की कोई वैल्यू रखता हूं तो एफ डैश एक्स का साइन कैसा आएगा, इस एक्सप्रेशन का साइन कैसा मिलेगा, एक पॉजिटिव साइन मिलेगा हमें, राइट। थ्री से बड़ा अगर कोई नंबर रखा गया यहाँ पे, थ्री से जैसे ही छोटा नंबर रखा नेगेटिव साइन मिल जाएगा, क्योंकि x माइनस थ्री ये वाला फैक्टर अपना साइन बदलेगा तो यहाँ पे नेगेटिव साइन देखने को मिलेगा। वन से जैसे ही यहाँ पे इस क्रिटिकल पॉइंट से पास किया, अगेन साइन पॉजिटिव हो गया, बट जीरो के राइट में भी साइन पॉजिटिव ही रहेगा। यहां पे साइन में कोई भी परिवर्तन आता हुआ हमें नहीं दिखाई दे रहा है ना। X बराबर जीरो पे साइन में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि इसकी पावर इवन है। अब जीरो से बड़ा नंबर रखो या जीरो से छोटा नंबर रखो, साइन में कोई परिवर्तन नहीं आएगा क्योंकि इसकी पावर क्या है, इवन है। तो x बराबर जीरो पे f डैश एक्स जीरो तो हो रहा है, बट f डैश एक्स के साइन में कोई परिवर्तन नहीं आया। तो देखो इसका ग्राफ कैसे बनेगा, इसका अपन ग्राफ का पैटर्न देखें तो पैटर्न बता देगा एफ डैश एक्स कि इंक्रीजिंग था, इंक्रीजिंग था, जीरो पे एक सेकंड के लिए स्लोप जीरो ही, बट फिर से इंक्रीज कर रहा है। ठीक है, देखो ग्राफ बना रहा हूं, इंक्रीज करवाना है, करवाना है, करवाना है, करवाना है। X बराबर जीरो पे एक सेकंड के लिए ये जीरो हुआ, फिर आगे इंक्रीज ही कराना है। ये हो गया बच्चा लोग पॉइंट x बराबर जीरो। देखो फंक्शन इंक्रीज कर रहा है, x बराबर जीरो पे एफ डैश एक्स जीरो हुआ, उसके बाद में भी इंक्रीज ही कर रहा है। देखो इंक्रीजिंग, इसके बाद में भी इंक्रीजिंग। फिर x बराबर वन पे हालात बदल गए, जज्बात बदल गए। देखो वन पे क्या हुआ कि वन से पहले तक तो इंक्रीज कर रहा था, अब वन के बाद डिक्रीज होना चालू हुआ है ना। तो एक पॉइंट तक ये इंक्रीज कर रहा था, फिर ये डिक्रीज होना चालू हुआ, और ये पॉइंट कौन सा है, x बराबर वन। X बराबर वन तक ये इंक्रीज कर रहा था, उसके बाद डिक्रीज होना स्टार्ट हुआ। डिक्रीज भी कहां तक हो रहा है, x बराबर थ्री तक ही डिक्रीज हो रहा है, उसके बाद में वापस से ये इंक्रीज होना चालू हो गया। ठीक है, x is equal to three तक, x is equal to one से x is equal to three के बीच में ये डिक्रीज हो रहा है, and x is equal to three के बाद में, थ्री के बाद में वापस से क्या हो गया, ये इंक्रीज होना स्टार्ट हो चुका है। ठीक ठीक ठीक, क्लियर। तो ये हमारे पास एक ग्राफ बनेगा इस फंक्शन का कि this is how its graph looks like. अब x is equal to zero पे f डैश एक्स जीरो हो तो रहा है, बट ना ही ये Maxima है ना ही ये Minima है। ये ना Maxima का पॉइंट है ना ही ये Minima का पॉइंट है, क्योंकि इसके अबाउट एफ डैश एक्स का साइन नहीं बदल रहा। इससे पहले भी इंक्रीजिंग, इसके बाद में भी इंक्रीजिंग। अगर मैं x is equal to one के बारे में बात करूं तो ये Maxima का पॉइंट हो गया, क्योंकि यहां पे साइन में परिवर्तन आया है, है ना। इंक्रीज हो रहा था, पढ़ रहे थे पढ़ रहे थे, अच्छे से पढ़ाई चल रही है, इंप्रूव हो रहा है, नंबर मार्क्स आ रहा है, पढ़ना छोड़ दिया, डिक्रीज होना चालू कर दिया। तो ये पीक वाला है ना, ये Maxima वाला पॉइंट हो गया फिर। ठीक है, फिर देखो, फिर यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, उसके बाद में इंक्रीज होना चालू कर दिया, तो ये कौन सा पॉइंट हो गया, ये Minima वाला पॉइंट हो गया।
ओके, है ना। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना कि अगर एफ डैश एक्स का साइन चेंज हो रहा है पॉजिटिव से नेगेटिव तो ये Maxima वाला पॉइंट हो जाएगा। X is equal to 1 is the point of maxima if f dash x changes its sign from positive to negative. अगर f dash x का साइन नेगेटिव से पॉजिटिव में चेंज हो रहा है तो ये होगा पॉइंट ऑफ Minima, ठीक है, पॉइंट ऑफ Minima. तो क्लियर है ये फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट इसे क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि भाई फर्स्ट डेरिवेटिव निकाला, एफ डैश एक्स निकाला, उसके साइन में क्या परिवर्तन आ रहा है इससे अपन पता लगा सकते हैं कि वो पॉइंट Maxima का पॉइंट होगा या Minima का पॉइंट होगा या कुछ भी नहीं होगा। अगर साइन में कोई परिवर्तन नहीं आया, जैसे जीरो के अबाउट साइन में कोई परिवर्तन नहीं आया, तो ना ही वो पॉइंट Maxima का है ना ही वो पॉइंट Minima का है। ये क्रिटिकल पॉइंट्स तो है। अगर आपसे क्रिटिकल पॉइंट्स पूछा जाए, क्रिटिकल पॉइंट्स आपसे पूछा जाए तो आप तीनों बताओगे। आप ये भी बोलोगे कि x is equal to zero critical point है, वन भी है, थ्री भी है, तीनों क्रिटिकल पॉइंट्स है बच्चा लोग, ठीक है। But point of maxima and minima पूछा जाए तो x is equal to one and x is equal to three are the points of maxima and minima. X is equal to zero पे ना ही Maxima आकर कर रही है ना ही Minima आकर कर रही है, ठीक है, क्योंकि Maxima Minima आकर करने के लिए अपने आजू बाजू वाले नेबर से या तो बड़ा होना चाहिए छोटा होना चाहिए, ऐसा यहाँ पे हो नहीं रहा है, है ना। यहाँ पे देखो x is equal to zero के लेफ्ट नेबर से देखोगे तो इससे तो बड़ा है, राइट नेबर से क्या है छोटा है, तो यहाँ पे ये ना ही Maxima है ना ही ये Minima है। क्या क्लियर है, क्लैरिटी है अपने को कि क्रिटिकल पॉइंट हमेशा एक्सट्रीम वैल्यूज दे दे ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। क्रिटिकल पॉइंट्स हमेशा एक्सट्रीम वैल्यू दे दे ऐसा जरूरी नहीं है। The function fx is equal to this has no maxima and minima, ठीक है, one maximum and one minimum, two maxima two minima, क्या बोलेंगे अपन इस फंक्शन के बारे में। तो यहाँ पे f dash x calculate किया गया, f dash x आ रहा है two x cube, x cube का differentiation three x square, right, तो इधर ये सिक्स एक्स स्क्वायर बन जाएगा minus six x minus twelve. Differentiate किया तो ये बन रहा है सिक्स, इसमें से कॉमन लिया बच्चा लोग तो six times x square minus x minus two, ये अपने पास एफ डैश एक्स मिल रहा है which is six times x minus two into x plus one, ये अपने पास एफ डैश एक्स प्राप्त हो रहा है, ठीक है। एफ डैश एक्स ऐसा कुछ मिल रहा है, six times x minus two into x plus one, okay. अब एफ डैश एक्स के साइन के बारे में देखोगे तो फिर से एक वेवी कर्व मेथड का यूज किया गया, minus one and two are the critical points. Minus one पे एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है, टू पे एफ डैश एक्स जीरो हो रहा है। टू के राइट में अगर साइन देखोगे तो पॉजिटिव साइन मिलेगा, फिर यहां पे नेगेटिव साइन, फिर अगेन इधर पॉजिटिव साइन, ठीक है। तो इसका ग्राफ कैसे रहने वाला है, इसका ग्राफ ऐसे रहेगा कि देखो फंक्शन इंक्रीज कर रहा था, फिर बाद में डिक्रीज होना चालू हुआ, फिर वापस इंक्रीज होना चालू हुआ। देखो माइनस वन तक तो इंक्रीज कर रहा था, X is equal to minus one तक इंक्रीज कर रहा था, वन से टू के बीच में ये डिक्रीज करना चालू हुआ, टू के बाद वापस इंक्रीज करना चालू कर दिया। तो ये हो गया पॉइंट ऑफ Maxima. जब भी f dash x sign change कर रहा है पॉजिटिव से नेगेटिव तो पॉइंट ऑफ Maxima, और अगर नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है तो ये क्या हो जाएगा, पॉइंट ऑफ Minima. ये Minima का पॉइंट हो गया। हाँ जी, क्लियर है। तो it has one maximum and one minimum value. तो इस तरीके से अपन ग्राफ बना सकते हैं। अगर हमें ये पता हो कि dy by D x का साइन कैसा है तो अपन ग्राफ बना सकते हैं। Prove that y is equal to this has no extremum. Check कर लेते हैं भाई इसका कोई एक्सट्रीमम है कि नहीं है। तो dy by D x निकाला, dy by D x आ रहा है एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन थ्री एक्स स्क्वायर, मतलब ये twelve x square minus thirty six x plus twenty seven, ये अपने पास dy by D x की वैल्यू आ रही है। ठीक है, इसमें से अगर मैं थ्री कॉमन ले लूं तो थ्री टाइम्स ये बन रहा है four x square minus twelve x plus nine, है ना, three times four x square minus twelve x plus nine, ये dy by D x. अब देखो dy by D x कहीं जीरो हो रहा है क्या, क्या ये इक्वल टू जीरो कहीं हो पा रहा है क्या? तो अगर इसका मैं डिस्क्रिमिनेंट चेक करूं तो इस क्वाड्रेटिक के डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू आ रही है बी स्क्वायर, मतलब ट्वेल्व का square one forty four minus four into a into c minus four into four into nine. D y by d x ये अपने पास मिल रहा है कि one forty four minus four into four into nine. ठीक है, तो सिक्सटीन, सिक्सटीन नाइन जा, ठीक है, है ना, वो फिर से वन फोर्टी फोर हो गया, तो one forty four minus one forty four मतलब ये जीरो बन रहा है ना, डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू जीरो बन रहा है। हाँ जी, डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू जीरो आ रहा है, इसका मतलब एक ये परफेक्ट स्क्वायर बना रहा होगा। ठीक है, किसी का परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है क्या? ये ये टू एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर बन रहा है, है ना, ये three times two x minus three का होल स्क्वायर बन रहा है, है ना, four x square minus three two six, six into twelve plus three square, right. Okay, dy by d x is a perfect square. एक परफेक्ट स्क्वायर के बारे में हम ये चीज जानते हैं कि ये हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा। इसका क्रिटिकल पॉइंट तो है, अगर आपसे पूछा जाए कि what is the critical point, इसका क्रिटिकल पॉइंट, क्रिटिकल पॉइंट इसका आ रहा है x is equal to three by two, मतलब x is equal to three by two पे dy by d x zero आ रहा है, ठीक है, मान लिया क्रिटिकल पॉइंट है, but dy by d x का साइन थोड़ी ना बदल रहा है। अगर साइन बदल रहा होता तो वो एक्सट्रीम पॉइंट्स भी हो जाता, वो Maxima या Minima का पॉइंट भी हो जाता। अब ये Maxima या Minima का पॉइंट नहीं है, यहाँ पे साइन में कोई भी परिवर्तन, कोई भी चेंजेस नहीं आ रहे हैं, है ना। इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से बनेगा कि इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग, फिर एक जगह dy by d x zero, फिर वापस से इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग। ठीक है, देखो ये पॉइंट हो गया x बराबर थ्री बाई टू।
X बराबर थ्री बाई टू पे dy by d x zero तो हुआ, but dy by d x हमेशा पॉजिटिव है क्योंकि एक परफेक्ट स्क्वायर है dy by d x, तो इट इज ऑलवेज पॉजिटिव। इससे पहले भी इंक्रीज हो रहा था, इसके बाद में भी इंक्रीज हो रहा है। dy by d x is always positive, although it is becoming zero at x is equal to three by two, उस पर जीरो तो हो रहा है, बट इसका कोई फर्क है ना, ये एक्सट्रीम पॉइंट्स में नहीं काउंट होगा, क्रिटिकल पॉइंट्स में काउंट हो रहा है, इसको अपन क्रिटिकल पॉइंट बोलेंगे, बट ये एक्सट्रीम पॉइंट्स में नहीं है, मतलब यहां पे Maxima या Minima नहीं मिल रहा है। ओके, क्लियर इतनी बात है। तो not all critical points will give you extreme values, that's the thing, है ना। If x is equal to minus 1 and x is equal to 2 are extreme point for fx is equal to alpha times ln x ln of mod x plus beta x square plus x, then है ना हमें बतानी है अल्फा एंड बीटा की value. So guys, I am giving this question to you as a homework question, ठीक है, try this out, let me know its answer in the comment section. Okay बच्चा लोग, तो चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। 2018 में पूछा गया, बहुत ही इजी सवाल, ठीक है, और इसके ऊपर जो भी सवाल देखोगे बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं, तो एक बार आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे ना, मजा आएगा करने में, ठीक है ना। तो अभी कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूं मैं प्रीवियस ईयर, तो उनको सॉल्व कर लेते हैं। Let fx be a polynomial of degree 4 having extreme values at x is equal to 1 and at x is equal to 2. इसका क्या मतलब हुआ कि एक्सट्रीम वैल्यूज है इन दो पॉइंट्स पे, इसका मतलब हुआ कि f dash x 0 आ रहा है, कहां कहां पे, x is equal to 1, at x is equal to 1 and 2, यहां यहां पे f dash x 0 आ रहा है, ये मतलब हुआ कि इसका एक्सट्रीम वैल्यूज है इन दो पॉइंट्स पे, ठीक है। फिर दूसरी बात बोली गई है कि limit x approaching toward 0 f x upon x square plus 1 is equal to 3। Okay, तो यहां पे एक काम करता हूं, प्लस वन को उस साइड भेजता हूं, तो प्लस वन को उस साइड भेजे, थ्री माइनस वन टू हो जाएगा, मतलब यहां पे बन गया limit x approaching toward 0 f x upon x square is equal to what, 2, ये अपने पास है। अच्छा, एफ एक्स क्या है, पॉलिनोमियल है डिग्री 4 का, तो डिग्री 4 का पॉलिनोमियल कोई कंसिडर कर लीजिए, है ना। तो let f x be, f x को मैं मान रहा हूं ए एक्स की पावर 4, ठीक है, ए एक्स की power 4 plus b x cube plus c x square plus d x plus e, है ना। डिग्री 4 का पॉलिनोमियल कंसीडर करना है, अपन ऐसे कंसीडर कर लिया, है ना, कि a x four plus b x cube plus c x square plus d x plus e divided by x square is equal to 2, divided by x square, इसके लिमिट की वैल्यू कितनी आ रही है, 2 आ रही है, है ना, कि limit of f x upon x square, limit x approaching toward 0 that is equal to 2। Okay, x square से आपने डिवाइड किया तो ये बन रहा है limit x approaching toward 0 a x की पावर 4 अपॉन एक्स स्क्वायर, मतलब ये ए एक्स स्क्वायर बचेगा, प्लस यहाँ पे बी एक्स बचेगा, सी एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे प्लस सी बचेगा, और डी एक्स को एक्स स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो अपन यहाँ पे डी बाई एक्स बचेगा plus E by x square बचेगा इज इक्वल टू 2।
है ना, एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दिया है, एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दिया है। अब जब एक्स जीरो का अप्रोच होगा तो इन दोनों में दिक्कत नहीं लग रही है आपको कि सर डिनोमिनेटर तो जीरो हो रहा है, है ना, डिनोमिनेटर जीरो होगा तो ये पूरी एक्सप्रेशन इन्फिनिटी को भाग रही होगी, जबकि इसकी कोई फाइनाइट वैल्यू आ रही है टू के इक्वल, तो मतलब डेफिनेटली, डेफिनेटली गाइस डी की वैल्यू भी जीरो हो रही होगी और ई की वैल्यू भी जीरो होगी। डी और ई की वैल्यू क्या होने वाली है, जीरो होने वाली है, है ना, डी और ई की वैल्यू जीरो होने वाली है। यहां पे एक्स की जगह जीरो पुट किया, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, है ना। तो c is equal to what, इधर से अपने पास मिल रहा है कि c is equal to two, c is equal to two and d and e are zero. ये इंफॉर्मेशन हमें यहां से पता चल गई, ठीक है। तो अब हमारा जो एफ एक्स है, अब एफ एक्स रह गया अपना कितना कि ए एक्स की power four plus b x cube plus c x square, मतलब two x square plus d x plus e, d और ई तो जीरो है, है ना। तो एफ एक्स अपने पास इतना सा रह गया, इतना सा, कितना सा कि ए एक्स की power four plus b x cube plus c x square, ठीक है। अभी भी दो अननोन्स है ए एंड बी, दो अननोन की वैल्यू और निकालनी है, अभी दो इंफॉर्मेशन और यूज करनी है कि एफ डैश एक्स कहां कहां पे जीरो आ रहा है, एक्स बराबर वन एंड एक्स बराबर टू पे। तो एफ डैश एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, तो f dash x is equal to four a x cube plus three b x square plus four x, ये अपने पास एफ डैश एक्स की वैल्यू आ रही है। अगर आप एफ डैश ऑफ वन की वैल्यू कैलकुलेट करें तो वो जीरो है, ठीक है। तो f dash of one, x की जगह पे वन पुट किया तो ये बन रहा है four a, four a plus three b plus four, plus three b plus four, इसकी वैल्यू कितनी बचा लोग, जीरो आ रही है। Four a plus three b plus four की value zero, x is equal to one पे and x is equal to two पे भी, तो एक्स की जगह टू पुट किया तो एफ डैश टू की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, टू क्यूब एट, एट फोर जा थर्टी टू, तो thirty two a plus two square four, four three जा twelve plus twelve b plus eight, ये अपने पास में एफ डैश टू की वैल्यू आ गई जब एक्स की जगह पे टू पुट किया, है ना। और ये भी किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है, ठीक है, क्योंकि f dash one and f dash two की वैल्यू जीरो बता रखी है, बोल रखा है कि इन दोनों पॉइंट्स पे लोकल एक्सट्रीमम हमें देखने को मिल रहे हैं। अब इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं बच्चा लोग, ठीक है। इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए इसको मैंने फोर से मल्टीप्लाई किया, है ना, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व बी, ट्वेल्व बी हो जाएगा। फिर इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो thirty two a minus sixteen a, ठीक है, so that is equal to sixteen a, है ना, थर्टी टू ए यहाँ पे बन रहा है माइनस सिक्सटीन ए, तो that will be sixteen a. Twelve b में से ट्वेल्व बी गया खत्म, एट में से सिक्सटीन माइनस हुआ, eight minus sixteen, eight minus sixteen is minus eight, तो sixteen a minus eight is equal to zero, a की वैल्यू यहां से आ जाएगी वन बाई टू के इक्वल। देखो कितना आसान।
ठीक है, ए की वैल्यू वन बाई टू आ गई, ए की जगह वन बाई टू पुट कर दो किसी भी इक्वेशन में, जैसे यहाँ पे पुट कर दिया ए की जगह वन बाई टू, तो ये बन जाएगा two plus three b plus four बराबर जीरो। थ्री बी की वैल्यू यहाँ से माइनस सिक्स आ रही है, बी की वैल्यू यहाँ से माइनस टू आ जाएगी, b is equal to what, minus two. तो हमारा जो फंक्शन एफ एक्स था, ठीक है, f x will be equal to a x की पावर फोर, ए की वैल्यू वन बाई टू, तो one by two into x की power four plus b x cube, b की वैल्यू माइनस टू आ रही है, मतलब minus two into x cube, minus two x cube plus c x square, है ना, प्लस टू एक्स स्क्वायर। ये अपने पास एफ डैश एक्स, एफ एक्स की वैल्यू आ गई। This is our function f x. F of minus one की वैल्यू पूछी गई है, एक्स की जगह माइनस वन पुट करोगे तो f of minus one is equal to minus one की पावर फोर जो कि प्लस वन हो गया, तो प्लस वन बाई टू, यहाँ पे माइनस वन का क्यूब है ना, तो इधर ये प्लस टू बन जाएगा, प्लस टू यहाँ पे बन रहा है, टू टू फोर है ना, तो four plus one by two which will be equal to nine by two. ये हमारा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का, ऑप्शन ए, राइट। सिंपल है, इजी है। तो nine by two is our answer for this question. Let's move ahead guys. If S1 and S2 are respectively the sets of local minimum and local maximum point of this function fx, then मतलब लोकल मिनिमम के पॉइंट्स क्या है, लोकल मैक्सिमम के पॉइंट्स क्या है, ये आपसे पूछा गया है इस सवाल में, ठीक है। तो लोकल मिनिमम या लोकल मैक्सिमम के पॉइंट्स निकालने के लिए एफ डैश एक्स कैलकुलेट करोगे तो एफ डैश एक्स यहाँ पे बनेगा एक्स की पावर फोर का डिफरेंशिएशन फोर एक्स क्यूब है ना, तो नाइन फोर ज़ा thirty six, thirty six x cube बन गया। ट्वेल्व एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन करोगे है ना, थ्री एक्स स्क्वायर, बारह तीन छत्तीस अगेन, तो थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर अगेन है ना, यहाँ पे माइनस सेवेंटी टू एक्स बन रहा है, ठीक है। ये अपने पास एफ डैश एक्स आ गया, राइट। थर्टी सिक्स यहां से कॉमन लिया बच्चा लोग, तो f dash x is equal to thirty six common लोगे और एक्स भी कॉमन लिया तो ये बन रहा है x square plus x minus two. ये अपने पास एफ डैश एक्स आ रहा है which is equal to thirty six x times x plus two into x minus one. This is our f dash x, है ना, सिंपल। अब देखो एफ डैश एक्स कहाँ कहाँ पे जीरो हो रहा है, है ना, इसका वेवी कर्व मेथड से आप करोगे इस क्वेश्चन को सॉल्व, तो x is equal to zero पे जीरो हो रहा है f dash x, x is equal to one पे जीरो हो रहा है and x is equal to minus two पे। इन तीन पॉइंट्स पे एफ डैश एक्स हमें जीरो होता हुआ दिखाई दे रहा है। कहां कहां पे, x is equal to zero पे, x is equal to one पे, x is equal to minus two पे। एक्सट्रीम राइट में देखोगे तो पॉजिटिव साइन, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव। ये एफ डैश एक्स का साइन बताया जा रहा है, ठीक है। मतलब फंक्शन का ग्राफ किस तरीके से होगा, फंक्शन का ग्राफ पहले डिक्रीजिंग होगा, फिर इंक्रीजिंग होगा, फिर डिक्रीजिंग होगा, फिर इंक्रीजिंग होगा। इस टाइप के, इस टाइप से फंक्शन का ग्राफ होने वाला है, है ना। देखो पहले डिक्रीजिंग, फिर इंक्रीजिंग, फिर डिक्रीजिंग, फिर again increasing, decreasing, increasing, decreasing, फिर अगेन इंक्रीजिंग, ठीक है। कहां कहां पे चीजें बदल रही है, एक तो x बराबर माइनस टू पे ये पॉइंट माइनस टू हो गया, ये पॉइंट जीरो हो गया x बराबर जीरो, यहां पे ये है पॉइंट x बराबर वन, ठीक है, क्लियर। तो इधर से दिख रहा है कि x बराबर जीरो एक तो पॉइंट ऑफ Maxima है एंड पॉइंट ऑफ Minima दो आ रहे हैं माइनस टू एंड वन, ठीक है। तो if S1 and S2 respectively are sets of local minima and local maxima, तो S1 है लोकल Minima का सेट, लोकल Minima के सेट के अंदर दो पॉइंट्स आएंगे माइनस टू एंड वन, ठीक है, माइनस टू एंड वन, ये दोनों लोकल Minima हो गए, ओके। तो अपना आंसर आ रहा है minus two and one, that is in the set S one, and local Maxima के जो पॉइंट है वो एक ही आ रहा है जीरो, ठीक है। कैसे पता चलता है कहां लोकल Maxima कहां local Minima? I hope it is very much clear to all of you guys कि अगर एफ डैश एक्स का साइन नेगेटिव से पॉजिटिव में जा रहा है, अगर डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग है तो यहाँ पे Minima का पॉइंट रहेगा, इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग गया Maxima का पॉइंट रहेगा, फिर देखो डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग गया पॉइंट ऑफ Minima बनेगा, है ना। इसी तरीके से इसका ग्राफ बन रहा है कि पहले डिक्रीजिंग फिर इंक्रीजिंग फिर डिक्रीजिंग फिर इंक्रीजिंग, ओके, क्लियर है। तो फर्स्ट Derivative टेस्ट जो हमने सीखा है वो आपको Maxima एंड Minima के पॉइंट्स बता देता है। So now that we have understood the concept of Maxima Minima, let's do some examples where we need to do little bit more analysis. ठीक है, इस टाइप का एग्जांपल देखेंगे जहां पर थोड़ा बहुत और अपने को एनालिसिस करना पड़ेगा। Find maxima and minimum value of function fx where gx is equal to x cube plus x square plus x plus 1. Function fx क्या है? Maximum of g of t till t is less than or equal to x where x is less than 0. ठीक है, x greater than or equal to 0 पे ग्राफ कैसा रहेगा? 3 minus x। तो ये तो बहुत ही इजी हो गया। देखो greater than or equal to 0 के लिए तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, 3 माइनस एक्स ग्राफ है। लेस देन 0 के लिए 0 के लेफ्ट में कैसा ग्राफ रहेगा, x is equal to 0 के लेफ्ट में कैसा ग्राफ रहेगा, वो हमें सोचना है यहाँ पे, ठीक है। हाँ जी, तो लेट्स डू दिस क्वेश्चन। अगर g डैश एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करें जी डैश एक्स, तो वो आ रहा है बच्चा लोग three x square plus two x plus one, ये जी डैश एक्स आ रहा है। तो ये कैसा दिख रहा है, क्या इसके फैक्टर्स निकाल पाएँगे, क्या इसका फैक्टराइजेशन पॉसिबल है? इसका फैक्टराइजेशन पॉसिबल नहीं है क्योंकि इसका डिस्क्रिमिनेंट जो है, इसके डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू कैलकुलेट करो तो वो नेगेटिव आती है। Discriminant is equal to what, four minus four A C, four minus twelve which is less than zero. Discriminant यहाँ पे नेगेटिव है, मतलब ये जी डैश एक्स जो है वो हमेशा पॉजिटिव है। It implies g dash x is greater than zero. मतलब इसका जो ग्राफ रहेगा ना वो हमेशा एक इंक्रीजिंग ग्राफ रहने वाला है, कहीं पे भी ऐसा डिक्रीज नहीं होगा, है ना, क्योंकि जी डैश एक्स ये जो एक्सप्रेशन है, ये जो क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन के फैक्टर्स नहीं है, इसका डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव है इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का। अगर इसके फैक्टर्स नहीं है मतलब ये कहीं पे जीरो नहीं हो रही होगी, ठीक है, जीरो, जीरो नहीं हो रही होगी मतलब ये हमेशा ही जीरो से बड़ी है, पॉजिटिव है। जो g dash x is always greater than zero, है ना। तो maximum of g of t till t less than और इक्वल टू एक्स, तो इसके अंदर ये जी एक्स ही आ जाएगा, ठीक है। तो इसका देखो ग्राफ कुछ इस तरीके से बनेगा बच्चा लोग, एक्स बराबर जीरो के राइट में तो मैं आपको बता देता हूं ग्राफ ऐसे बनेगा। जीरो पे इसकी वैल्यू है, इस चीज की वैल्यू जीरो पे आ जाएगी थ्री के इक्वल, ठीक है, जीरो पे इसकी वैल्यू है थ्री। उसके बाद में ये जो स्ट्रेट लाइन है इसकी स्लोप नेगेटिव है, तो मतलब ऐसा चलेगा स्ट्रेट लाइन, ठीक है, इस टाइप की अपने को लाइन दिखाई देगी, है ना। This is f x is equal to three minus x, okay. Zero के लेफ्ट में इसका ग्राफ देखेंगे तो maximum of g of t till t less than और इक्वल टू एक्स, क्योंकि ये हमेशा ही इंक्रीजिंग चीज है, ठीक है। तो मैक्सिमम कहां पे मिलेगा, जैसे जैसे आगे बढ़ते चले जाओगे मैक्सिमम मिलता चला जाएगा। तो इसका जो ग्राफ रहेगा वही जो जी एक्स का ग्राफ है वही रहने वाला है। तो जी एक्स का जो ग्राफ है जो कि एक हमेशा इंक्रीजिंग ग्राफ है, इसकी वैल्यू अगर आप जीरो पे देखोगे तो इसकी वैल्यू जीरो पे तो वन आ रही है, जीरो पे तो इसकी वैल्यू वन दिख रही है। इससे पहले हमेशा इसका इंक्रीजिंग ग्राफ कुछ इस तरीके से रहेगा, ठीक है। तो ये हमने फंक्शन एफ एक्स का एक ग्राफ बना लिया है, ठीक है। This is the graph of g x is equal to g x is equal to x cube plus x square plus x plus one, ये इसका ग्राफ हो गया, ठीक है। इसके बाद में इसका ग्राफ इस तरीके से है। तो यहां पे मैक्सिमम वैल्यू कहां दिखाई दे रही है, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा मुझे इधर देखने को मिल रहा है, कहां पे है ना, find maxima and minima value, है ना। तो पॉइंट ऑफ मैक्सिमा x बराबर जीरो पे हमें देखने को मिल रहा है। This is the point of maxima, क्योंकि ये अपने नेबरहुड से बड़ा है, नेबरहुड से बड़ी वैल्यू आ रही है, तो this is the point of maxima.
ठीक है, नेबरहुड से बड़ी वैल्यूज दे रहा है ये। Okay, so point of maxima is, point of maxima is x बराबर जीरो। X बराबर जीरो पे हमें Maxima मिल रहा है और वो मैक्सिमम वैल्यू कितनी मिल रही है, थ्री मिल रही है। ठीक है, let's move ahead. Now find number of solutions of 3x square minus 2x cube is equal to log of x square plus 1 minus log of x। ठीक है, इसके हमें नंबर ऑफ सॉल्यूशन बताना है। ठीक है, राइट हैंड साइड को अगर हम सिंप्लीफाई करें ना तो ऐसा लिखा है बच्चा लोग, log to the base 2, uh, x square plus 1 upon x। ठीक है, log a minus log b is log of a by b, तो x square plus 1 upon x which is equal to x plus 1 by x, है ना, x square plus 1 upon x को स्प्लिट किया तो x plus 1 by x। Left hand side में एक क्यूबिक लिखी है हमारे सामने, क्यूबिक है three x square minus two x cube. तो जब भी दो अलग-अलग टाइप के फंक्शंस आ जाता है ना, क्योंकि राइट हैंड साइड तो एक लॉगरिथमिक फंक्शन है, लेफ्ट हैंड साइड एक क्यूबिक फंक्शन है, इसके अगर हमें नंबर ऑफ सॉल्यूशंस बताना है कि कितने इसके सॉल्यूशंस एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग ग्राफ का सहारा लेंगे। ग्राफ हमें बेस्ट तरीके से बता पाएगा। इन दोनों के ग्राफ जितनी जगह पे इंटरसेक्ट कर जाएँगे उतने ही नंबर ऑफ इनके सॉल्यूशंस होने वाले हैं। तो बेसिकली हमें ग्राफ बनाने हैं इन दोनों के, ठीक है, इन दोनों के ग्राफ्स बनाने हैं बेसिकली। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले अपन f x is equal to three x square minus two x cube इस फंक्शन को एनालाइज कर लेते हैं, फिर अपन इसका ग्राफ बना लेंगे। तो इसको एनालाइज करते हैं, एफ डैश एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो मिलेगा six x minus six x square, तो सिक्स एक्स कॉमन लिया तो ये बन जाएगा वन माइनस एक्स, ये एफ डैश एक्स बन रहा है। ठीक है, तो मतलब इस एफ एक्स का जो ग्राफ रहेगा ना, एक मैं आपको रफ ग्राफ बनाऊँ तो एफ डैश एक्स के साइन में देखोगे आप लोग तो एफ डैश एक्स का साइन कैसा बन रहा है, x is equal to zero and x is equal to one are the critical points. One के राइट की वैल्यू में ये नेगेटिव है, फिर यहाँ पे पॉजिटिव है, फिर अगेन ये नेगेटिव है। देखो x की वैल्यू अगर वन से बड़ी रखोगे तो एफ डैश एक्स का साइन नेगेटिव आ रहा है, फिर पॉजिटिव है, फिर अगेन नेगेटिव, तो इसका ग्राफ देखोगे कुछ इस प्रकार का बनेगा, इस प्रकार का इसका ग्राफ बनने वाला है। ठीक है, और अपन जीरो के राइट में ही देखने वाले हैं, अपन किसमें, जीरो के राइट में देखेंगे, क्योंकि ये डिफाइंड ही तब होने वाला है जब x ग्रेटर देन जीरो। इसकी डोमेन जो है, डोमेन में ही x ग्रेटर देन जीरो है बच्चा लोग। ठीक है, क्योंकि देखो log x डिफाइंड नहीं होगा अगर x ग्रेटर देन जीरो नहीं हुआ, तो ये इसकी डोमेन अपन देखते ही समझ में, समझ में आ रही है कि इसकी डोमेन जो होगी वो जीरो से बड़ी ही होने वाली है। तो इसका जो ग्राफ रहेगा वो ऐसा रहेगा, इंक्रीज हो रहा है, फिर वन के बाद में डिक्रीज होना चालू हो गया। ये फंक्शन एफ एक्स के ग्राफ के बारे में हमने इतनी बातें बताई है। मैक्सिमम जो पॉइंट आएगा वो x बराबर वन पे आएगा।
ठीक है। अब अगर मैं इस वाले फंक्शन के बारे में बात करूं, लेट्स से यहाँ पे ये जो फंक्शन है f x is equal to log of x plus one by x, इसके बारे में बात करी जाए, ठीक है, तो ये कहाँ पे जीरो हो रहा है, इसकी एफ डैश एक्स की वैल्यू है ना, इसका नेचर समझने के लिए इसका डिफरेंशिएशन किया जो बन रहा है one upon x plus one by x into, अब x plus one by x का डिफरेंशिएशन करोगे, x का differentiation one, one by x का differentiation minus one by x square. तो इधर से ही हमें ये समझ में आई कि एफ डैश एक्स जो जीरो हो रहा है वो कहां कहां पे, x बराबर वन पे जीरो हो रहा है। F dash x is equal to zero at x is equal to one, x is equal to one पे एफ डैश एक्स जीरो आ रहा है, ठीक है, ओके। वन के लेफ्ट में क्या सीन है, वन के राइट में क्या सीन है यहाँ पे, ओके, तो x is equal to one and x is equal to minus one पे भी वैसे तो जीरो बन रहा है यहाँ पे, ये x is equal to one and x is equal to minus one, but अगर अपन प्रॉपर इसका साइन देखें तो वन पे बेसिकली ये मिनिमम वैल्यू लेगा ना, x is equal to one पे बच्चा लोग ये मिनिमम वैल्यू लेने वाला है which is log of two, log of two is the minimum value at x is equal to one for this function, ठीक है, log of two to the base two, base भी इसका कितना है, टू है। उसके बाद में अगर x की जगह, क्योंकि हमें पता है कि x plus one by x is always greater than और इक्वल टू टू, तो अगर अपन इसका ग्राफ बनाया log of x plus one by x का अपन ग्राफ बनाया तो उसका ग्राफ कुछ इस तरीके से बनेगा। देखो हम ध्यान से, x जब जीरो को अप्रोच करेगा, x जब जीरो को अप्रोच करेगा तो ये चीज इंफिनिटी को भागेगी, log ऑफ इंफिनिटी, तो ये इंफिनिटी से इसका ग्राफ आता हुआ दिखाई देगा। X बराबर टू पे इसकी मिनिमम वैल्यू रहेगी, x बराबर वन पे, वन पे इसकी मिनिमम वैल्यू रहेगी बच्चा लोग, क्योंकि x is equal to one पे ये बनेगा one plus one by one, one plus one by one, that is the minimum value for this one, ठीक है। वन के बाद में वापस इंक्रीज होना चालू कर देगा, है ना। और x बराबर वन पे जो मिनिमम वैल्यू रहेगी वो कितनी रहने वाली है, टू रहने वाली है। तो ये हमने इसका ग्राफ बना दिया कि log of x plus one by x, x जब जीरो को होगा तो ये इन्फिनिटी को भागेगा, x बराबर वन पे इसकी minimum value, x is equal to one पे ये log of two to the base two, log two to the base two, log two to the base two मतलब इसकी वैल्यू वन रहेगी यहाँ पे ना, log two to the base two मतलब ये वैल्यू वन, ठीक है, है ना, one basically that is log of two to the base two which is equal to one, okay. फिर वापस इंक्रीज होना चालू हो गया क्योंकि ये हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू टू ही रहता है। X plus one by x, x plus one by x is always greater than और इक्वल टू टू।
और ये मिनिमम वैल्यू 2 तब अचीव कर लेता है at x is equal to 1। तभी तो मैंने बोला कि at x is equal to 1 इसकी मिनिमम वैल्यू रहेगी। X is equal to 1 पे ये log ऑफ 2 बन जाएगा ना, log of 2, log of 2 की वैल्यू क्या आ जाती है, 1 आ जाती है, वही इसकी मिनिमम वैल्यू है। तो ये हमने log of x plus 1 by x का ग्राफ बनाया है। अब यहाँ पे इसका भी ग्राफ हमने ऑलरेडी इसके ग्राफ के नेचर के बारे में तो समझ ही लिया, ठीक है। इसका देखो नेचर क्या बनने वाला है। इस फंक्शन को देखोगे तो x is equal to 0 पे तो 0 है, है ना, x is equal to 0 पे 0, ठीक है। उसके बाद में कैसा इंक्रीज हो रहा है, 0 के बाद में इंक्रीज हो रहा है, कहां तक इंक्रीज हो रहा है, x बराबर 1 पे। और x बराबर 1 पे इसकी वैल्यू देखी जाए तो x बराबर 1 पे इसकी वैल्यू क्या है, f of 1 is equal to three x square minus two, है ना, तो 3 minus two which is equal to 1। x is equal to 1 पे इसकी वैल्यू 1 आ रही है, है ना, तो इसका ग्राफ ऐसा रहेगा बच्चा लोग, x is equal to 1 पे इसकी भी वैल्यू 1 है। तो देखो ये जो व्हाइट वाला ग्राफ है ये है log of x plus 1 by x to the base 2। ये जो ग्रीन वाला ग्राफ है ये अपन ने ग्राफ बनाया है y is equal to three x square minus two x cube, ठीक है। अब चीजों को समराइज कर देते हैं अपन लोग। ये लॉग का ग्राफ बनाया है, ये इसका ग्राफ आया है, y is equal to three x square minus two x cube का ग्राफ बनाया है, x बराबर 0 पे 0 आ रहा है, 0 से 1 के बीच में इंक्रीजिंग फंक्शन है, देख सकते हैं। इसके डिफरेंशिएशन से मुझे पता चला कि 0 से 1 के बीच में इंक्रीज हो रहा है, फिर 1 के बाद में वापस डिक्रीज होना चालू किया, तो 0 से 1 के बीच में इंक्रीज हो रहा है, 1 के बाद में वापस से डिक्रीज होना चालू हुआ। 1 पे इस फंक्शन की वैल्यू क्या है, x की जगह 1 पुट किया तो 1 पे इस फंक्शन की वैल्यू कितनी आ रही है, 1 ही आ रही है बच्चा लोग। तो x बराबर 1 पे आप देख सकते हैं दोनों ग्राफ टच कर गए। So x is equal to 1 is the only solution, यही एक इकलौता सॉल्यूशन है। तो x is equal to 1 is the only solution. Number of solution पूछे गए तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन यहाँ पे 1 ही आ जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं इस टाइप के क्वेश्चन को हम ग्राफिकली डील करेंगे, ग्राफ बना लेंगे दोनों फंक्शंस का और ग्राफ के साथ अपन लोग इजीली डील कर सकते हैं, ठीक, क्लियर। तो इसी के साथ आज के सेशन के अंत में पहुंच चुके हैं, जहां पे हमने maxima and minima and first derivative test देखा है। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग और आगे बात करेंगे application of derivatives पे। आप क्वेश्चन सॉल्व करते रहिए, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस इस टॉपिक के लगाइए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का ही अगर अच्छा खासा सेट कर लेते हो ना तो बढ़िया प्रैक्टिस हो जाएगी, है ना। तो बस प्रैक्टिस करते रहे, चैप्टर बहुत ईजी है, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। And thank you everybody for being a part of this class. See you in the next one. Till then, this is your maths teacher Kundan Mankad signing off. Tata, bye bye, have a great day.